कांग्रेस ने कहा कि भाजपा वाले चावल बांट रहे रावत जी, मैं तो कांग्रेस से कहूँगा तुम भी चावल बांटो भैया। आप ही लोग कहते राम सबके हैं, आपके पास पैसा नहीं चावल खरीदने का। चालीस कंटेनर बनवा रहे हो गुड़गांव में, उनमें जिम भी लग रहा बन रहा है। अरे वो चालीस का अड़तीस बनवा लो, दो कंटेनर के हिसाब चावल खरीद के पीले चावल बांटो। आपको खुशी नहीं राम मंदिर बनने की? आपके पेट में मरोड़ क्यों है? आपको समस्या क्यों है? एसिडिटी क्यों है? एंटासिड खाइए, चावल बांटिए, निकलिए। आपको समस्या क्या है? क्यों है? आप चावल क्यों नहीं बांट सकते? आप इस देश में नहीं रहते? आप इस देश के हिंदुओं से वोट नहीं मांगेंगे? आप चावल बांटिए, को रोक रहा है आपको? रामलला के मंदिर का चित्र लीजिए, चावल लीजिए, घर घर जाइए, अलग जगह क्या दिक्कत है? क्यों नहीं कर सकते? मंदिर क्यों बन रहा है ये सवाल आप उठा सकते हैं, चावल नहीं बांट सकते। और फिर कहेंगे कि लो इसी बात कह दी कांग्रेस के लिए। निश्चलानंद जी महाराज ने क्या कहा? अरे निश्चलानंद जी के महाराज का मैं वही कहता हूं, बहुत सारी चीजों को दिमाग में रखना चाहिए। निश्चलानंद जी महाराज का जो ऑफिशियल वेबसाइट है रावत जी, उसका सूत्र वाक्य क्या है मालूम है? क्या लिखा है उस पर? लिखा है, खोलोगे सोई आएगा। महाराज की वेबसाइट पर, शंकराचार्यों को शासकों के ऊपर शासन करना चाहिए। क्या ये सूत्र वाक्य है? राहुल गांधी से हामी भरवाओ पहले तो। क्या पहले तो हामी भरवाओ, फिर वो जो गोपाष्टमी के दिन सत्तर संत मारे थे, रक्त उनकी हत्याएँ हुई थी इसी दिल्ली की सड़कों पर, उसके लिए क्षमा मांगिए, तब मैं निश्चलानंद जी के पीछे खड़े होने का हक मिलेगा। अखिलेश जी के समय में यही है अभी अविमुक्तेश्वरानंद जी महाराज और इनके बटुक सड़क पर पिटे, लहूलुहान हुए। आप क्षमा मांगेंगे? इंडिया गठबंधन क्षमा मांगेगा? वो भारत के मान्य शंकराचार्य हैं और उस वक्त भी वो भारत के मान्य शंकराचार्य के आधिकारिक प्रतिनिधि थे, उतने निर्वाचित मनोनीत उत्तराधिकारी थे, सामान्य संत नहीं थे। आपके गठबंधन की सरकार ने उन पर लाठी चलाई। भारत में संत पर लाठी चले, ये धरती फट जानी चाहिए, इससे बड़ा पाप क्या होगा? मैंने बहस की थी मित्र, मैंने, मेरी सेहत पर कांग्रेस भाजपा सपा बसपा फर्क नहीं पड़ता, मैंने बहस की थी कि सरकार को क्षमा मांगनी चाहिए संत से।
जब इंदिरा जी ने हत्या की, तब मैं पत्रकार नहीं था। जब इंदिरा जी के समय में हत्या हुई संतों की, गौहत्या निषेध की कानून, क्या मांग कर रहे थे संत? अपने लिए कुछ रबड़ी मलाई मांग रहे थे? नहीं। कांग्रेस की टिकट मांग रहे थे लोकसभा की? नहीं। यूथ कांग्रेस में पद मांग रहे थे? नहीं। वो तो ये कह रहे थे गौहत्या नहीं होनी चाहिए, यही ना मांग थी। आपने गोली चला दी। और उत्तर प्रदेश की सरकार के लिए कहते हो कि ये ठोको नीति चला रहे हैं। अरे वो तो बदमाशों को ठोक रहे हैं, आपने तो संतों को ठोक दिया रावत जी। वो तो बदमाशों को ठोक रहे हैं, आपने संतों को ही ठोक दिया था। और वो भी देश में लोकतंत्र के मंदिर की देहरी के बाहर, संसद का गेट नंबर एक। क्या सच नहीं? जो बात आज कही जा रही कि मंदिर, तेजस्वी जी बड़े पार्टनर हैं इंडिया गठबंधन के, छोटे पार्टनर नहीं है। अगर वो ये कह रहे हैं कि मंदिर से रोटी मिलेगी, क्या कांग्रेस तेजस्वी को यह समझाने की हैसियत में है कि हाँ मंदिर से रोटी मिलती है? कांग्रेस में तो कुछ पढ़े लिखे लोग भी हैं ना, वो जानते हैं सच को। अन्य क्षेत्र चलते हैं निःशुल्क, वो छोड़ दीजिए। मैं डायरेक्ट रोजगार की बात कर रहा हूं मंदिर से, डायरेक्ट रोजगार की। आप बोलने की हैसियत में है तेजस्वी को एक चिट्ठी लिखने की हैसियत में है खड़गे साहब कि तेजस्वी क्या गलत बयानी कर रहे हो तुम? नहीं है, हिम्मत ही नहीं। सोचेंगे कहां बवाल पड़े, लालू जी गुर्राएंगे। मैंने कहा ना किशनगंज के उधर कई तमाम मस्जिदें अचानक से बन गई हैं, उस पर एक आईबी की रिपोर्ट भी है। वहां कभी पूछा नहीं लालू जी ने, तेजस्वी जी ने कि मस्जिदों की जगह फैक्ट्री क्यों नहीं बनाई? पूछ लो, अन्य तो राहुल जी पूछ ले तेजस्वी से। आप लोग तो संभाव वाले लोग हैं। मित्र, एसिडिटी पर नियंत्रण रखिए, मैं नेक सलाह दे रहा हूं सबको। समय संवेदनशील है, एसिडिटी पर नियंत्रण रखिए, अपनी जी जेब में एंटासिड की टैबलेट रखिए, जहां बढ़े एसिडिटी तुरंत खा के पानी पी लो। बोलोगे बड़ा नुकसान होगा। मेरी भविष्यवाणी लिख लीजिएगा मित्र। हम और रत्नाकर जी फिर भी मित्र रहेंगे, चुनाव आएंगे जाएंगे, चुनाव के बाद भी हमें यहीं रहना है। हम पूछेंगे कि मेरी बात सही निकली कि गलत, और गलत निकलेगी तो क्षमा मांगूंगा और कहूंगा मैं भारत को नहीं जानता, लेकिन सही निकलेगी तो आपसे भी यही अपेक्षा करूंगा कि आप उतने ही बड़े हृदय से कहो कि हां हमारी पार्टी तो सवा सौ साल पुरानी हो गई, लेकिन हम भारत को नहीं समझ पाए।
तभी मानना पड़ेगा, भागने नहीं दूँगा फिर, ना। ये तो हम क्षमा मांगेंगे या आप क्षमा मांगेंगे। राम जी आप पार्षदी के चुनाव में आपके खिलाफ खड़े हो रहे? नहीं। राम जी विधानसभा में आप खिलाफ लड़ रहे? नहीं। राम जी ने कोई पार्टी बनाई? नहीं। राम जी लोकसभा के चुनाव लड़ेंगे? नहीं। आप उनसे क्यों लड़ रहे हैं? और आपकी हैसियत है उनसे लड़ने की? दोनों बातें कह रहा हूँ मैं। आप उनसे क्यों लड़ रहे हैं? एक ये, और आपकी हैसियत भी नहीं लड़ने की भाई। आप कुल्हाड़ी ला के अपने पैर पे मार रहे हो। और सही सलाह दो तो नाराज़ हो जाते हैं आप। कि बताओ ऐसी बात करें हमसे। अभी मुक्तेश्वरानंद जी महाराज के पीठ पर पड़ी लाठी ने हमको भावुक किया था। क्या कांग्रेस को किया था? नहीं। हमने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से प्रश्न पूछा था। क्या कांग्रेस ने पूछा था? नहीं। क्या कांग्रेस की तरफ़ से किसी ने आज तक ये कहा कि इंदिरा जी के समय में जो साधुओं की हत्या हुई, हम उसके लिए खेद व्यक्त करते हैं, क्षमा याचना करते हैं? क्या राहुल जी, निश्चलानंद जी महाराज की बात हो रही है रावत जी? निश्चलानंद जी महाराज के यहाँ जाके क्या राहुल जी ने, खड़गे जी ने, सोनिया जी ने कभी पैर पकड़ के ये कहा कि महाराज हम उस पाप का प्रायश्चित करने आए जो सत्तर साधु मारे गए थे? बोला क्या? फिर किसी देश में ऐसा नहीं हो सकता मित्र, ये भारत है, इसकी मिट्टी को प्रणाम कीजिए। क्या पाक किसी देश में, किसी मुस्लिम देश में ऐसा हो सकता है कि सत्तर मौलाना इमाम बड़े कद के मार दिए जाएँ पुलिस के द्वारा सड़क पर बिछा के? हो सकता है? नहीं ना। और फिर भी वो पार्टी मूछे ऐंठती रहे। नहीं ना। उसको हेलीकॉप्टर बना देंगे लोग। नदवी साहब गलत तो नहीं कहा मैंने? और ऐसा तो अमेरिका में भी नहीं हो सकता कि साठ सत्तर पादरियों को कोई ज़मीन पर गिरा के मार डाले। नहीं हो सकता मित्र, ये भारत में ही हुआ। और हैरानी ये कि माफ़ी मांगने को कोई तैयार नहीं। और राममंदिर में सवाल उठा रहे हैं। और कहा जा रहा उनकी हिंदी कमज़ोर है। ठीक कहा खेमचंद शर्मा ने। राहुल जी के लिए बोल दें कि राहुल क्या खाता है, राहुल पिज्जा खाता है, राहुल पास्ता खाता है। बोल दे, यही बोल बोल, बोलवा दो। हम भूल जाएँगे, चलो छोड़ो कि भाई लड़का है, इसको समझ नहीं, इसकी भाषा ऐसी है। नहीं बोल सकते ना। राहुल जी की तो एक ही उम्र है, इनकी और जितेंद्र आव्हाड की और राहुल जी की। बुलवा दीजिए। ऐसे तर्क मत दीजिए। ये हमारे हृदय को आघात करते हैं, भारत के हृदय को, कि राम पर कोई ऐसी टिप्पणी करे और हम उसके बचाव में ये कहें कि इसकी हिंदी कमज़ोर है। तो रत्नाकर भाई से मैं निवेदन करूँगा, जिन जिन की हिंदी कमज़ोर है, उनसे कहिए कि मौन रहें। उनके बोलने का समय भारत में चला गया।
जिन जिन की इस टाइप की हिंदी कमज़ोर है, उनसे कहिए मौन रहे। क्या? ये देश सबके साथ चलना चाहता है, लेकिन अब ये देश ये भी स्वीकार नहीं करेगा कि उसके मान बिंदुओं का अपमान किया जाए, चाहे राम हो, चाहे कृष्ण हो। ये संभव नहीं अब। वो समय चला गया। आज संभव नहीं कि सत्तर साधु सड़क पर मार दिए जाएँ गोली से। आज संभव नहीं है रत्नाकर जी। वो भारत दूसरा था, ये नया भारत है। आपकी श्रद्धा राम के प्रति है, अच्छी बात नहीं है तो धैर्य रखिए, जहाँ श्रद्धा हो उसका स्मरण करिए, लेकिन अनर्गल प्रलाप राजनीति के गलियारों से ना हो। देश ये चाहता है पार्टी कोई हो, नेता कोई हो। मौन रहिए। 80 करोड़ 90 करोड़ लोगों के मान बिंदु का अपमान करने का अधिकार इस देश ने किसी को नहीं दिया, किसी को नहीं दिया। धन्यवाद।